हाय गाइस, आज हम बनाएँगे daal tadka बिल्कुल ढाबे स्टाइल में।
चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। थोड़ी सी तूर दाल ली है, थोड़ी सी उड़द की दाल ली है, थोड़ी चने की दाल ली है। इसे धो के प्रेशर कुकर में डाल लेंगे। तीन से चार गिलास पानी डाल लेंगे। उसके बाद आधा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे। थोड़ा सा लहसुन लेंगे जिसको कूट लेंगे, थोड़ा सा लहसुन डालेंगे। आधा चम्मच नमक डालेंगे। दो छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, दो। एक धनिया पाउडर डालेंगे एक चम्मच। अब इसे अच्छी तरीके से मिक्स करके प्रेशर कुकर को बंद कर देंगे। चार से पाँच सीटी लगानी है इसमें। सीटी लग चुकी हैं, चलिए देखते हैं दाल पकी है नहीं पकी। दाल अच्छी तरीके से पक चुकी है, चलिए हम तड़का लगाने की तैयारी कर लेते हैं। हमने कढ़ाई रख ली है, कढ़ाई में ऑयल डालेंगे एक चमचा। ऑयल गर्म हो चुका है, हमारा ऑयल गर्म हो चुका है, इसमें थोड़ी सी हींग डालेंगे। बारीक कटी हुई प्याज डालेंगे, थोड़ा सा लहसुन और दो हरी मिर्च बारीक कटी हुई डालेंगे, इसे अच्छी तरीके से फ्राई कर लेंगे। ये अच्छी तरीके से फ्राई हो चुका है, इसके बाद हम बारीक कटा हुआ टमाटर डालेंगे। टमाटर को भी अच्छी तरीके से पका लेंगे। थोड़ा सा नमक डालेंगे, थोड़ी सी कस्तूरी मेथी डालेंगे, इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। ये टमाटर अच्छी तरीके से पक चुका है, अब इसमें हम डालेंगे। ये मसाला भुन चुका है अच्छी तरीके से। अब इसमें हम थोड़ा सा मैगी मसाला डालेंगे, इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें दाल डाल देंगे। दाल को पाँच दस मिनट पका लेंगे अच्छी तरीके से। थोड़ा सा गरम मसाला डालेंगे। दाल पक चुकी है, अब देख सकते हो। चलिए हम एक बर्तन में निकाल लेते हैं। हमने दाल को एक बर्तन में निकाल लिया है, इसके ऊपर धनिया डाल देंगे। तो गाइज़ आपको मेरी दाल की tadka daal की रेसिपी अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो, कमेंट करना ना भूलो, शेयर करो ज़्यादा से ज़्यादा।